दोस्तों, फिक्स्ड डिपॉजिट में निवेश करने का सबसे अच्छा टाइम आ गया है, क्योंकि आपको फिक्स्ड डिपॉजिट पे निवेश करने पर ब्याज मिलता है दोस्तों नौ दशमलव दो पाँच प्रतिशत का। जी हाँ दोस्तों, अगर आज के डेट में आप फिक्स्ड डिपॉजिट में निवेश करते हैं और अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं तो आपको मिलता है नौ दशमलव दो पाँच प्रतिशत का ब्याज, और अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं हैं तो आपको मिलता है दोस्तों नाइन पॉइंट जीरो यानी, यानी, यानी कि नौ दशमलव शून्य एक प्रतिशत का ब्याज। ये कौन सा बैंक है दोस्तों जो आपको इतना ज़्यादा फिक्स्ड डिपॉजिट पे ब्याज दे रहा है, इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरा डिटेल में बात करेंगे। उसी के साथ साथ हम इसमें फिक्स्ड डिपॉजिट का कैलकुलेशन भी करेंगे दोस्तों। दोस्तों अपना फिक्स्ड डिपॉजिट का अगर पिछला कुछ इंटरेस्ट रेट देखें तो पिछले कुछ सालों में आपको फिक्स्ड डिपॉजिट पे ज़्यादा से ज़्यादा छः साढ़े छः प्रतिशत का इंटरेस्ट मिल रहा था, पर दोस्तों आज के डेट में आपको नौ दशमलव दो पाँच प्रतिशत का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। इसीलिए दोस्तों ये 2024 का जो स्टार्टिंग टाइम है वो फिक्स्ड डिपॉजिट में निवेश करने का सबसे अच्छा टाइम माना गया है। दोस्तों आप अगर फिक्स्ड डिपॉजिट में पाँच लाख रुपए तक का निवेश करते हैं तो आरबीआई की तरफ से आपको ये गारंटी मिलती है कि अगर आपका जिस भी बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट है उस बैंक कल को अगर डूब जाता है तो आरबीआई आपको आपका पैसा लौटा देगा। ये आरबीआई की तरफ से अप टू फाइव लाख रुपए तक का आपको गारंटी मिल जाता है। दोस्तों फिक्स्ड डिपॉजिट में अगर आप निवेश करते हैं तो आप सात दिन के बाद जब भी चाहें अपने पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं उस बैंक की तरफ जो आपको अप टू 9.25% फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर प्रोवाइड कर रहा है। दोस्तों हम जिस बैंक के बारे में बात कर रहे थे उसका नाम है दोस्तों सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही हम इसके फिक्स्ड डिपॉजिट सेक्शन में जाएंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, अगर आप fixed deposit up to five years का करते हैं तो आप अगर सीनियर सिटीजन हैं तो आपको 9.25% से इंटरेस्ट मिलता है। अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं है तो आपको 9.01% से इंटरेस्ट यहाँ से आराम से मिल जाता है दोस्तों। अब चलिए हम चलते हैं अपने फिक्स्ड डिपॉजिट पे कैलकुलेटर पे और एक बार कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप एक, दो या फिर पाँच लाख रुपए डिपॉजिट करते हैं इस फिक्स्ड डिपॉजिट में, फिक्स्ड डिपॉजिट के मैच्योरिटी पे आपको कितना रुपए का रिटर्न मिलेगा। दोस्तों हम आगे हैं फिक्स्ड डिपॉजिट पे कैलकुलेटर पे, जैसे कि आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट को हम एक लाख रुपए कर देते हैं। मान लीजिए आप यहाँ पे एक लाख रुपए का फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं तो अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो आपको यहाँ पे 9.25% से यहाँ पे इंटरेस्ट मिल जाएगा दोस्तों। और अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं हैं तो आप अपने घर में जो भी सीनियर सिटीजन है उनके नाम पे ये फिक्स्ड डिपॉजिट कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर आप यहाँ पे हम उसको सेट करते हैं 9.25% से दोस्तों, तो अगर हम इसको 9.2% से सेट करते हैं तो देखिए आपने एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है और इसका टर्म हम मान के चलते हैं दोस्तों पाँच साल।
तो पाँच साल के बाद इसका अगर हम कंपाउंडिंग पीरियड क्वार्टरली की तरह अगर आप फिक्स्ड डिपॉजिट करें तो पाँच साल में आपके एक लाख के फिक्स्ड डिपॉजिट बढ़ के हो जाएगा दोस्तों one lakh fifty seven thousand five hundred eighty four rupees. यानी कि आपने इन्वेस्टमेंट किया है एक लाख रुपए और आपको इंटरेस्ट मिल रहा है लगभग फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का। अगर आप दो लाख रुपए पे यहाँ पे फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं तो दो लाख रुपए के दोस्तों आपको मैच्योरिटी होने के बाद तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाएगा। यानी कि आपने इन्वेस्टमेंट किया है दो लाख रुपए और एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये आपको ब्याज मिल रहा है। और अगर आप यहाँ पे पाँच लाख रुपए का निवेश करते हैं दोस्तों तो आपको मिल जाएगा दोस्तों टोटल सेवन पॉइंट एट एट लाख, यानी कि अपना इन्वेस्टमेंट क्या है पाँच लाख रुपए और दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये का आपको ब्याज मिल जाएगा दोस्तों। उस हिसाब से आपको जितना भी रुपए इन पे इन्वेस्टमेंट करना है आप कर सकते हैं। अप टू पाँच फाइव लाख ये आरबीआई के द्वारा इंश्योर्ड है। अगर इसके ऊपर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बैंक को कल को अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आरबीआई से सिर्फ आपको पाँच लाख रुपए ही वापस मिलेगा दोस्तों। तो आशा करता हूँ इस छोटा सा वीडियो से आपको इसके बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर जानने के लिए मिला होगा। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।